नमस्कार, मैं हूँ जटाशंकर सिंह। आइए देखते हैं metro india news, हर खबर पर खास नजर।
मुंबई के मालवनी इलाके में स्थित सरकारी भूखंडों पर किस तरह ऐसे लैंड माफिया कब्जा कर अवैध निर्माण कर रहे हैं, इसका एक सनसनीखेज मामला सामने आया है। सामाजिक कार्यकर्ता पवन सिन्हा पिछले चार महीनों ऐसे संबंधित सरकारी दफ्तरों में शिकायत कर कार्रवाई की मांग कर रहे हैं, लेकिन अब तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है। आइए सुनते हैं इस बारे में पवन सिन्हा ने और क्या कहा।
मेरा नाम पवन सिंह है। मैं राष्ट्रीय समाज पक्ष का उत्तर मुंबई ज़िले का महासचिव हूँ। मेरे पास लोगों की शिकायत आई थी कि मलाड मालवनी में बहुत बड़े पैमाने पे सरकारी ज़मीन का वितरण भूमाफियाओं के द्वारा हो रहा है, जिसमें मलाड मालवनी के बड़े बड़े दिग्गज भूमाफिया हैं, जिनकी कंप्लेंट मैंने आज से चार महीना पहले Malvani police station, SSP, BMC और डिप्टी कलेक्टर कलेक्टर या गृह राज्य मंत्री सबको मैंने बाकायदा पत्र व्यवहार आज से चार महीने किया था। चार महीने के बाद पत्र व्यवहार करने के बाद लोगों से मैं मिला और जब मेरे पास पूरी तरीके से शिकायत आई कि इस जगह पे ये प्लॉट है, इस प्लॉट में गौचरण करके जगह है और उसमें बड़े पैमाने पे अनिल तिवारी करके भूमाफिया, जिनका बहुत बड़े पैमाने पे वहाँ पे स्ट्रक्चर का काम हो रहा है और जिसमें स्थानीय या प्रशासनिक सभी अधिकारी बड़े पैमाने से मिले हुए हैं और वो लोग किसी भी तरीके से लेटर पे कोई जवाब ना देते हुए जब बीएमसी या कलेक्टर या डिप्टी कलेक्टर या हर जगह जब जाया जाता है तो एक दूसरे के ऊपर ब्लेम ठोकते हैं कि आप यहाँ से नहीं वहाँ जाइए, इनके पास नहीं उनके पास जाइए। और मैंने पूरा दस्तावेज के साथ प्रमाण दिया हुआ है डिप्टी कलेक्टर को कि सर ये ये चीज़ है, यहाँ पे ये प्लॉट है, इस प्लॉट को बेचा जा रहा है बहुत बड़े पैमाने पे। और आज से मैंने लेटर उनको दिया है।
टोटल कितना बड़ा प्लॉट है वो?
टोटल प्लॉट है करीबन तिहत्तर गुंटे का पेपर में, जिसका सी टी एस नंबर है तीन हज़ार पाँच सौ सत्ताईस और बाकायदा सात बारह में पूरा प्लॉट गौचरण है।
इस संबंध में अधिकारियों से मिले तो क्या बोल रहे हो?
इन संबंध में जब भी अधिकारियों से मैं मुलाकात किया तो अधिकारी एक दूसरे के ऊपर ब्लेम डालते हुए खाली बैठ रहे हैं। और इसमें मुझे जहाँ तक लगता है कि स्थानिक प्रशासनिक जितने भी अधिकारी हैं वो बड़े पैमाने पे इसमें इन्वॉल्व हैं, जिस पे वो कोई कार्रवाई करना नहीं चाहते हैं। और नायब तहसीलदार जो हैं डिप्टी कलेक्टर, उनसे मेरी जब कई बार मीटिंग हुई, मुलाकात हुई, तो वो सीधा स्पष्ट मुझे कहती हैं कि आप आरटीआई डालिए, ये डालिए, वो डालिए, ऐसा आप पेपर वर्क कीजिए। जब मैंने उनको पूरा दस्तावेज के साथ इस चीज़ को दिया कि मैडम ये चीज़ है, ऐसा ऐसा प्लॉट है और आप ये कीजिए, उसके बाद उन्होंने मेरे मलाड मंडल उपाध्यक्ष के साथ जॉइंट विजिट 12 दिसंबर को किया। कंप्लेंट देने के ठीक दो महीने बाद उन्होंने जब जॉइंट विजिट किया तो जॉइंट विजिट में सवा सौ झोपड़े थे, पर उन्होंने खाली पेपर वर्क में साठ से सत्तर झोपड़े दिखाए। साठ से सत्तर झोपड़े दिखाने के बाद मैंने जब बोला जो जॉइंट विजिट आपने मेरे साथ किया है तो जॉइंट विजिट का मुझे कॉपी दे दीजिए, वो भी वो मुझे नहीं दे रहे। और उसके बाद मुझे दो दिन पहले जब मैं मुलाकात करने गया, मुलाकात को मुलाकात करने गया तो तहसीलदार ने बोला कि मेरे पास C O C T O available नहीं है, आप, मैंने उनको पत्र दिया है, वो आएंगे जब वो नक्शा पूरा वो क्लियर करेंगे, जगह का मापदंड जब पूरा क्लियर करेंगे तो हम जाके कार्रवाई करेंगे। और इस मामले को करते हुए तीन से चार महीने हो गए, जिस पे अनिल तिवारी, मया भंडारी और वहाँ के लोकल बड़े पैमाने पे जो भू माफिया हैं, जिनका मैंने बाकायदा ये लोग सरकार की जगह को gift deed, affidavit, power of attorney ऐसे पेपर बना बना के ये लोग बेच रहे हैं और उसके पास पूरा डॉक्यूमेंट देने के बाद भी ये लोग किसी तरीके से प्रशासनिक अधिकारी कोई कार्रवाई नहीं कर रहे हैं। मैं यही चाहता हूं कि तुरंत जल्द से जल्द उसके ऊपर कार्रवाई हो। कार्रवाई हो, कार्रवाई करने के बाद तुरंत मुझे इसका रिपोर्ट सौंपा जाए कि हाँ हमने इस चीज़ पे ये कार्रवाई किया है। और सरकार से तो मेरा यही निवेदन है कि उस पूरे प्लॉट को डेमोलेशन करके डेमोलेशन करके उस पूरे प्लॉट की बाउंड्री मारी जाए, जिससे भूमाफिया लोग और भूमाफियाओं के खिलाफ जो सरकारी नियम होता है एमआरडीपी के तहत जो उनके ऊपर मुकदमे होते हैं वो उनके ऊपर दर्ज किए जाए। यही मेरा अनुरोध है और इसी चीज़ को लेके मैं मीडिया में आया हूँ और मीडिया के माध्यम से मैं ये अपनी बात महाराष्ट्र गवर्नमेंट देवेंद्र फडणवीस तक और गृह राज्य मंत्री तक ये बात मेरी पहुँचाना।